दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आप लाइप प्रूफ देखो मैं आपको एक AI कॉंटेंट दिखा रहा हूं यहाँ पे आप यह AI कॉंटेंट देखो कितना जबजस लग रहा है यह कोंटेंट कोई भी देखना चाहेगा आप देख रहे हो यह वीडियो कैसे चेंज हो रहा है अलग अलग वीडियो में यहाँ पे मैं आपको दूसरा वीडियो दिखा रहा हूं यह आप दूसरा वीडियो देखो यह भी वीडियो कैसे अलग अलग चेंज हो रहा है तो ऐसा आभी AI कॉंटेंट बना सकते हो दोस्तों आपको ऐसा AI कॉंटेंट बनाने के लिए नहीं तो मैं आपको एक बात बता रहा हूँ जो कि मैंने बहुत सारा रिसर्च कर रहा था YouTube पे कि ऐसा कोई एक content देखने को मिल जाए लेकिन मेरे को कोई YouTube पे ऐसा एक भी content देखने को नहीं मिला और दोस्तों ऐसा channel भी YouTube पे एक भी नहीं है तोस्तों ये channel idea ये video idea आपके लिए बहुत ब unlimited कहां से मिलेगा कैसे इसको download करना है कैसे edit करना है कैसे इसमें अपना value add करना है सारा process मैं आपको बताऊंगा तो इस video को बिना skip किये हुए आपको इंड तक देखना होगा तो चलिए video शुरू करते हैं Chinese application है और ये application आपको मेरे telegram channel पे मिल जाएगा उसको download करना है अपने phone म आपको ऐसा interface देखने को मिलेगा तो उसके बाद आपको करना क्या है यहाँ पर आपको यह search का option देखने को मिलेगा तो इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर search option में मैं यहाँ पर कुछ ऐसा paste कर दिया title तो यह title आपको मेरे telegram channel पे भी मिल जाएगा और इस video के description में भी म मिल रहा है यहाँ पर अलग अलग unlimited video मिलेगा और यह सारा का सारा video ai से बनाया हुआ है अपको यहाँ से कोई विडियो डाउision करना है डाउनलूड करने का वेसस तरीका बता रहा हूं कैसे डाउनलोड करना है और यहां पे दोस्तों बहुत सारा option आ गया ठीक है यहां पे आप देखो यह download का option है copy link का option है ठीक है तो आपको download पे direct click नहीं करना है नहीं आप download पे click करोगे तो यहां से इस video का watermark भी आपको देखने को मिलेगा तो आपको करना क्या simple process है copy link करना है इस video का link copy कर लेना है और यहां से back आ जाना है यहां पे यह application आपको play store पे मिल जाएगा इस application का नाम है कोई video downloader इसको अपने phone में play store से download कर लेना है install कर लेना है open करना है open करने कबद कुछ ऐसा interface आगा तो आप जो video का link copy की हो यहां पे paste कर देना है paste करने कबद यह download का button दीख रहा है यह वाला यह download का button दीख रहा है इस पे आपको click कर देना है और click करने कबद कुछ ऐसे view reward ads download आएगा तो यहाँ पे आप view add पे click करोगे तो यहाँ पे 30 second का add आएगा जो कि यहाँ पे आप click कर दोगे तो यहाँ पे 30 second का add चलेगा और आप जब तक add देखोगे तब तक यह वीडियो आपके gallery में download हो चुका होगा तो दोस्तों यहाँ से मैं अब back आ रहा हूँ बाकी यह application आपको वह आला चाहिए तो मेरा telegram channel जोन कर लेना वहाँ से आपको भी यह application मिल जाएगा ठीक है मैं यहाँ create new पे click कर रहा हूँ और इसका जो ratio होने वाला है 9 into 16 इस पे आपको click करना है click करने बाद create पे click करना है कुछ ऐसा interface आएगा तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको image select करना है तो यहाँ पे आपको एक image का option देखने को मिल रहा है यह image assistance इस पे आपको करना है क्लिक करना है क्लिक करने बाद यहाँ से कोई एक background image ले लेना है जैसे मैं यह black वाला select कर लिया और यहाँ पे इस image को layer को आपको बड़ा देना है बड़ा कर देना है आपका जितना बड़ा video होने वाला है जैसे मेरा video 20-30 second का होने वाला है तो मैं उतना बड़ा कर दिया हूँ और आपको करना है क्या है आप जो video download किया हो उस video को select करके लाना है तो layer पे click करना है media पे click करना है और आप जो video download किया हो उस video को select करके लाना है जैसे मैं यह video download किया हूँ तो मैं इस video को select करके यहाँ पे ला लिया है यह वीडियो आ गया है तो आपको करना क्या है इस वीडियो को layer पर click करना है और इसको ऐसे पकड़ कर और इसको बड़ा ऐसे zoom कर लेना है यहाँ पर नीचे में थोड़ा सा Chinese में कुछ लिखा हुआ है तो इसको ऐसे zoom करके hide कर लेना है मैं आपको play करके दिखा रहा हूं कि यह वीडियो कैसा दिख रहा है यहाँ पर देखो तो आपने देखा यह वीडियो कैसा दिख रहा है तो आपको यहाँ पर करना क्या है आपको फस्ट इसमें आपको फस्ट एक्टिविटी एड करना है तो इस वीडियो के layer पर click करना है और इसका first time आपको यहाँ पे filter apply कर देना है कोई एक वीडियो पर यहाँ पर जैसे मैं कोई एक filter apply कर दिया इस वीडियो पर एसे कुछ मैं 50 कर दे रहा हूं ठीक है और दूसरा एक्टिविटी है आपको यहाँ पर एक text लिखना है ठीक है तो में layer पर click करना है text पर click करना है और यहाँ पर आपको ऐसा text लिखना है कि जो कोई text पढ़े तो रूप जाए text पढ़कर ठीक है यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ इस वीडियो को last टक देखो मज़ा आएगा ठीक है तो चलो मैं यहाँ जल्दी जल्दी लिख ले रहा हूँ ठीक है दोस्तों यहाँ पर मैं type कर दिया हूँ यह वीडियो on तक देखो मज़ा आएगा and यहाँ पर मैं ok कर दे रहा हूँ यह यहाँ पर text आ गया तो इस text को आपको top में लाना है ठीक है लाने के बाद यहाँ पर तोड़ा ऊपर करना है और यहाँ पर आपको एक option देखने को मिलेगा text background यह text background पर आपको click करना है और इसको enable करना है और यहाँ पर कोई एक text background color select कर लेना है जैसे मैं यह select कर लिया red और यहाँ से 50 पे 100 कर दिया और यहाँ पर आप देख सकते हो यह आ गया है अब आपको करना क्या है यहाँ पर आपको इस text का font change करना है तो उपर में आना यहाँ पर font लिखा होगा इस पर click करके यहाँ से कोई आपको एक font select कर लेना है जैसे मैं कोई एक font select कर लिया उसके बाद इस text के layer को बड़ा कर देना है इसका duration अपने वीडियो इतना बड़ा कर देना है इस पर click करना है और जो भी एक्स्टा part है उसको आपको trim right कर देना है अब दिखा रहा हो यह वीडियो देखो कैसा लग रहा है दोस्तो अब यहाँ पर आप एक और काम कर सकते हो यहाँ पर जो background music चल रहा है तो save करने के लिए यहाँ पर यह एक option है इस पर आपको click करना है और यहाँ पर इसको आपको relation full कर देना है और frame rate भी full कर देना है और यह low से high कर देना है उसके बाद save as video पर click कर देना है यह वीडियो आपके gallery में save हो जाएगा आई होप दोस्तों यहाँ वीडियो से आपने बहुत को सीखा और आप मेरे चैनल पर पहली बार है नए हैं तो यहाँ पहले वीडियो को like कर दो चैनल को subscribe कर दो साथ में bell icon दबादो दोस्तों फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में जैहिं जैभारत